कितना बना ले तो उसको सेफ समझा जाएगा I think Delhi मुझे लगता है शिखरधवन पर बहुत डेपेंडेंडेंट है अभी आप देखो Kings 11 में KL फॉर्म में आगे है Mumbai में Rohit Sharma तो इंडिया का जो टॉप ओडर है वो पुरा फॉर्म में वी आर होपिंग कि आज शिखरधवन फॉर्म में आएंगे और टॉप थ्री में से अगर ये बल्ले बास आखरी तक खेलते तो आपने पिछले माच में देख लिया है कि कितना स्कोर जा सकते है तो इस विकेट पर ये कहना थोड़ा सा मैं कहूंगी कि मेरे लिए मुश्किल है कि कितना स्कोर वो बना सकती है बड़ मुझे लगता है जरूर है कि आज ग्राउंड डिफरेंट है पिछले माच की तरह नहीं जाएगा मैदान में क्या दिखाई देता है उससे पहले क्योंकि बात में जो स्कोरिंग है जो आप जब आपको सामने चेसिंग रखनी है वो आपके लिए बहुत ज़ादा है चलिया और चलते जलते इस वक्त की एक बड़ी खबर आपको बता देते हैं बड़ी खबर ये है कि विराट कोहली की पतनी और एक्ट्रेस अनुषका शर्मा ने अब सुनील गावासकर को करारा जवाब दिया है कि गावासकर को किसी भी खिलाडी की निजी और प्रोफेशनल जिन्दगी को अलग अलग रखना चाहिए और ये अनुषका का रियाक्शन इंस्टेग्राम अकाउंट पर आया जिसमें अपने स्टेटिस में अनुषका ने लिखा है मिस्टर गावसकर आपको इस तरह की बात कहने की जरूरत क्या थी जिसमें पती के खराब प्रोफेशन के लिए पत्नी को जिम्यदाद है राया जाए मुझे पूरा भरोसा है कि पिछले कुछ साल में आपने कॉमेंटरी के दौरान हर क्रिकेटर की परसनल लाइफ को अलग रखा होगा क्या आपको नहीं लगता कि मेरे और विराट के मामने में भी यही होना चाहिए था गवसकर ने कल बैंगलोर और पंजाब के बीच हुए मैश के दौरान विराट कोली और उनकी पत्नी अनुष्का शर्मा पर निजी टिपनी की थी